अंग्रेजी सरकार के अंधीन जुल्मों के विरोत में उप्चे अडिक संकल्प के फिलसुरू बहुत से शहीदों ने स्वतंतृता की बलिदेवी को अपने खून से सीचा था और जेलों में ज्यातनाय सही थी प्रांट दिये थी जतिंद्रनात मुकरजी बंगाल के क्रांटिकारी आंदोलन के प्रमुक नेता थे उनकी अद्वुत सहस्पून गति विध्यों के कारण उन्हें बागा जतिन कहा जाता था अंग्रेजी सरकार के विरोथ में सशस्त्र क्रांटि का आयोजन करने के लिए वो विदेशों से हद्यार मंगाने के सिलसिले में 9 सितंबर 1915 को उडिसा में बाला सोर के पास कापटी पोड़ा की एकांत जगा पर जर्मनी से आने वाले शस्त्र भंडार को लेने पिलिए पह सान्याल ने फ्रांतिकारी दल का फिर से संगठन दिया इससे पहले उन्हें विपलव की यूजना बनाने के जुर्म में काले पानी के सजा हुई थी आम माफी दिये जाने पर उन्हें 20 परवरी 1920 को छोड़ दिया गया शचींद्रिनाथ सान्याल ने उत्तर भारत ने अपना संगठन खेलाना शुरू किया योगेश चाचाजी उनके साथ थी इस संगठन का नाम था हिंदुस्तान रिपब्लिकन एस्सीयेशन उन्होंने कोई 23 नगरों में इसकी शाखाएं स्थापित थी इस संगठन के सिलसले में पन्डित रामप्रसाद बिस्मिल उनके संपर्ख में आये। पंडित राम प्रसाद बिस्मिल पश्पन से ही देश के लिए कुछ करने को बेचैन होते। युव अवस्था में जब अन्य क्रांतिकारियों की बाते सुनते तो कुछ करने को बेचैन होते। आखिर उनकी इच्छा बुरी थी शचिंद्रनाज सान्याल के संपर्ग में आते। राम प्रसाद बिस्मिल अपने प्रांतिकारे दल में उन्हीं लोगों को शामिल करते थी जो उनकी कठेल परीक्षा में सफ़क्ते। चंद्रशेखराजार और अश्वाफुल्दा ऐसे ही सफल गठी थी जिन्हें दल में लिया गया था। राम प्रसाद बिस्मिल अपने विचारों और नियमों के पक्ती थी। उन्हें दल में अनुशासन बहुत दिये था। वो एक अच्छे शायर गुठी। सर फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में ही। इस तरह के राश्ट्रेगीत के रशनकार राम प्रसाद बिस्मिल थी। इस गीत को गाते हुए कितने ही नौजवान स्वतंत्रता की बलिदेवी पर चड़ गय थी। अश्वाक उल्ला शाय जहापुर के रहने वाले थी। पंडित राम प्रसाद बिस्मिल के सत्संग ने उनकी क्रांतिकारी भावनाओं को बढ़ावा दिया। अश्वाक उल्ला भी राश्ट्रिय भावनाओं से उत्प्रोथ प्रविताय लिखा कर दे थी। कुछ आर्जू नहीं है। है आर्जू दिये। रख दे कोई जरा सी हाके बतन वपनने। क्रांतिकारी दन यानि हिंदुस्तानी रिपब्लिकन एसोसियेशन के एक अन्य महत्रपोन सदस्य बने थे चंद्रशेहर आजाग। मध्यपदेश की एक छोटी सी रियासत अली राजपुर के एक गाउं में कट्टर राहमण के खर वो जन में थे। 10-12 वर्ष की उम्र में वो संस्कृत परने काशी गए। वो राश्ट्री आंदूलन का युख था। सभी ओर राश्ट्रियता के रंग में दूबे लोग अंग्रेजी शासन के दिरोध में जल से जुलूस निकाल देखे। एक दिन राश्ट्री आंदूलन के कारेकर्ताओं ने जुलूस निकाला। अंग्रेज पुलिस ने उन निहत्थे लोगों पर लाचन चलाई। किशोर चंद्रशेखर ये सब देख कर्तल मिला उठा। उसने एक पत्थर उठाकर एक सिपाही को मारा और भाग निकला। किन्तु बाद में पकड़े जाने पर चंद्रशेखर आजाद को अदालत में पेश किया गया। उस समें मैजिस्ट्रेट और किशोर चंद्रशेखर के पीच हुआ संबाद भारतिये स्वतनतता संग्राम के इतिहास में स्वर्नाक्षरों से लिफा गया है। तुम्हारा नाम आजाद तुम्हारे फिता का नाम स्वाधीमी तुम्हारा अजाव जेल खाना आजाद बस तभी से किशोर चंद्रशेखर के साथ आजाद नाम जुड़ गया। उन्हें तब 15 बैटों की सजा ही थी। हर बैट की मार पर उन्होंने कहा था बंदे मातरम भारत माता की जै। राजेंद्रनात लाहडी वो थे तो बंगाल के पर बच्पन से ही बनारस आकर रहने लगे थे। और बनारस के क्रांति का रिदल के मुख्य संगठक थे। राश्ट्री आंदोलन में सक्रिये कारे करने वाले लाहडी पर बिस्मिल को बड़ा भरोसा था। और शचींद्रनात बक्षी भी बंगाली थे। पर बनारस में रहते थे। वो शुरू से ही स्वतंत्रता के लिए क्रांति कारी कार्यों में जुटे हुए थे। इसलिए उन्हें हिंदुस्तान रिपब्लिकन एस्सियेशन का सदस्य बनाया गया था। उन्हें जहांसी में संगठन चलाने के लिए भेजा गया था। काकोरी यूजना के लिए बिस्मिल ने उन्हें खास तोर पर बुलाया था। 9 अगस्त 1925 को सहरनपुर लखनव पैसंजर ट्रेन जब काकोरी के पास पहुंची तो ट्रेन रोक कर क्रांतिकारियों ने सरकारी खजाना लूट लिया और लखनव चले गए। उनकी धर पकड़ में चंद्रशेखर आजाद को छोड़ कर बाकी सभी लोग पकड़ेगे। बाद में राजिंद्रनाद पहुरी, रामप्रसाद बिस्मिल, रोशन सेंग और अश्वाक उल्ला को खासी थी। शचिंद्रनाद पक्षी, मुकुंदिलाल, केशव तथा मनमत नाद गुप्त को जेल की सजा थे। भगत सिंग को खारतिय स्वतन्तुता क्रांती की धारा के लिए मोड सूचक नील का पथर कहा गया है। उन्होंने समय और समाज को देखते हुए प्रांती कारियों को धार्मिक भावनाओं से उपर उठा कर समाजवात की ओर मोडा था। लाला लाचपत प्राय की हत्या का बद्ला लेने के लिए पंधा दिसंबर 1928 को प्रांती कारे दल ने अंग्रेज अफसर सैंडर्स की हत्या कर दी। इसमें शामिल हुए भगत सिंग, चंदर शेकर आजाद और शिवराम राजगुू। अंग्रेज अफसर सैंडर्स की हत्या के बाद ये लोग लाहौर से वेश बदल कर भाग निकले। दुर्गा भावी के साथ उनके बच्चे को गोद में लेकर धगत सिंग चले। राजगुरू उनके अरदली बने थी और चंदर शेकर आजाद एक पंडे के वेश में तीर थी आत्पियों की चोली के साथ निकल गए। इसके बाद ख्रांतिकारी दल ने दिल्ली में असेंबली में बम थेकने की योजना बनाए। इसके लिए भगत सिंग को भीजने का फैसला किया। किन्तु राजगुरू और सुक्देव दोनों ही चाहते थे कि उन्हें भीजा जाए। प्रांतिकारी सुक्देव लुध्याना के रहने वाले थी। कॉलिश में पढ़ते हुए उनका छुकाव क्रांति की उठ हो गया था। फिर वो भगत सिंग के संपर्ख में आए। इनके हाथ में इनका नाम गुदा हुआ था। क्रांतिकारी होने का किसी को पता न लगे। इसलिए एक दिन सुक्देव ने मुम्बत्ती जलाकर उस गुदे हुए भाग को बड़े साहस से जला दिया। साथ ही क्रांतिकारी उनके इस साहस को देखकर चकित रह गये थी। दिल्ली में असेंबली में बम ठेखने का काम अंत में भगत सिंग और पटुकेश्वर्दत को सौपा गया था। पटुकेश्वर्दत सन 1924 में भगत सिंग के संपर्थ में आये थी। क्रांती की चिंगारी बचुकेश्वर्दत में बच्छपन से ही सुलग रही थी भगत सिंग के साथ से उसे बल मिला आज एपन उन्ने सो नत्रिस को असेंबली में बं फेटने के सार देश को पहली बार इनकलाब जिन्दाबाद का नारा दिया भगत सिंग और बटुकेश्वर्दत में भागने की बजाए गिरफतारी थी सर्दार भगत सिंग ने अपने बयान में कहा था क्रांती कारी डाल का उदेश मजदूरों और किसानों को उनका हाक दिलाना है ताकि हम एक वर्ग हीन समाज की स्थापना कर सकें बाद में भगत सिं उधर चट्कावने सूर्यसेन क्रांती के क्षेत्र में उतरने से पहले एक स्कूल में लोकप्रिय अध्धा पकती सभी लोग उन्हें आधर से मास्थरता किक देती राश्ट्रिय भावना ने सूर्य सेन को क्रांतिकारे बना दिया और नौकरी छोड़कर वो स्वतंतिता संग्राम में खूत पड़े थी सूर्य सेन के नेत्रत्व में इंडियन रिपब्लिकन आर्मी नामक एक नया क्रांतिकारी सैनिक संगठन तयार किया गया था इसमें 500 से अधिक युवक भुर्ती हो चुके थे। संगठन का उत्देश था, संगठन, साहस और बलिदान। सूर्य सेन ने इंडियन रिपब्लिकन आर्मी तैयार हुने पर चटगाउं स्थित प्रिटिश शस्त्रगार लूटने की योजना बनाये। 18 एप्रल 1930 को उन्होंने रात्री पॉने 10 बचे आक्रमन का आदेश दिया। अलग अलग गलों को अलग अलग काम सौपे गए। इस अचानक आक्रमन से ब्रिटिश शासन थर्रा उठा था। जलालाबाद की पहाडी पर क्रान्तिकारियों और ब्रिटिश सेनिकों के पीच जन कर यूद्ध चुआ। एक ओर शक्त दिशाली ब्रिटिश सेना थी। दूसरी ओर 20 साल से भी कम उम्र के नौजवान क्रान्तिकारी। आखिर क्रांतिकारी दल की खार थी, बीस नौचवान मारे गए, बहुत से गिरफ़तार बिखे, किन्तु सूरे सेन और कुछ अन्ने क्रांतिकारी नहीं पकरे जा सकी सन 1930 में स्वतंत्रता क्रांति व्यापक रूप से फैल गई थी, जिसमें कलकत्ता में बिनोय बोस, बादल गुपता और दिनेश कुपता ने अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ क्रांतिकी योशना बनाई, ये बी-बी-डी ग्रुप के नाम से जाने जाते थे इन्होंने कारागारों के मुख्य अधिक्षक कर्नल सिंप्सन को आज दिसमबर 1930 को कलकत्ता की राइटर्स बिल्डिंग में गोली मार दी उधर 27 फरवरी 1931 की बात है, दिन के 10 बजे थे चंदर शेखर आजाद इलहबाद में चौक कट्रा की तरफ से जा रही थे उनके साथ सुकदेवराज भी था चंदर शेखर आजाद ने अचानक वीर भद्र तिवारी को देखा तो चौक उठे वीर भद्र तिवारी काकोरी शड्यंत्र में गिरफतार हुआ था पर नाजाने कैसे छूट गया था इस कारण दल के लोग उस पर शक करने लगे थे और उसे दल से निकाल दिया गया था चंदर शेखर आजाद और सुकदेवराज एलफरिट पार्क में एक जगा बैठ गए इतने में पुलिस अफसर बिसेसर सिंग और डाल चंद खुफिया पुलिस के सुप्रिंटेंडेंट नौच बावर को लेकर पार्क में पहुच गया दोनों तरफ से गोलियां चलने लगी सुकदेवराज मौका पाकर भाग निकला अब एक तरफ चंदर शेखर आज़ाद अकेले और दूसरे तरफ तीन लोग मुकाबले में रह गए थी नौच बावर के हाथ में आज़ाद की गोली लगी और पिस्टॉल चुटकर गिर पड़ी परंतु पिसेसर सिंग लगादार गोली चला रहा थी आज़ाद की एक गोली उसके चबड़े पर लगी और वो खायल हो गया परंतु आज़ाद पैर में गोली लगने से खायल हो गए और उनकी गोलिया भी खत्म हो रही थी आखर एक गोली बचने पर उसे उन्होंने अपने आप को मार दी और सदा के लिए सो गए चंद्रशेखर आज़ाद क्रांतिकारियों के आदर्श निता थे उन्होंने अपने साथियों में ऐसी लोकप्रियता हासिल की थी कि वो आज़ाद के एक इशारे पर प्रांड देने को तयार रहते थे उधर सूरे सेन के दल की एक सक्रिये कारे करता थी कल्पना दत्प चटगाउं शस्त्रगार कांड के दिनों में ही वो चटगाउं आई थी और क्रांतिकारी मनुरंजन राय के घर ठहरी थी उन्होंने चटगाउं साइंस कॉलेज में दाखला ले लिया था वो पढ़ाई के साथ साथ ब्रिटिश शासन के खिलाफ क्रांतिकारी योजनाओं पर कारे करती थी ब्रिटिश पुलिस को सूरे सेन कल्पना दत्प आधी की बहुत तलाश थी पर वो हाथ नहीं आते थी चटगाउं के पास गोईराला गाउं के एक जमिदार को पृटिश पुलिस ने दस हजार रुप्यों का प्रलोहन दिया कि वो सूरे सेन और उनके साथियों को पकड़वा दे थी वो जमिदार सूरे सेन से परिचित था 16 फरवरी 1933 की राद सूरे सेन अपने साथियों के साथ उस जमिदार के निमंत्रण पर पहुंचे उनके साथ कल्पना दत विथी अभी पुलिस ने जमिदार का घर घेरना शुरू ही किया था कि सूरे सेन को पता चल गया दोनों और से गोलियां चलने लगी सूरे सेन पकड़े गया किन्तु कल्पना दत और कुछ अन्य साथी पकड़े नहीं जा सकी परन्तु 19 मई 1933 को कल्पना दत और उनके साथी सागर तठ पर बसे गाहिरा नामक छोटे से गाउं से गिरफतार कर लिये गए बात में पुरुशों को तो फासी दे दी गई किन्तु कल्पना दत को आजीवन कारावास की सजा मिली उधर सूरे सेन पर मुकदमा चला उन्हें फासी की सजा दी गई 12 जन्वरी 1934 को जब आधी रात के समय उन्हें फासी के लिए ले जा रहे थे तो सूरे सेन ने बड़ी जोर से बंदे मातरम का घोश किया जेल के सारे कैड़ी जाग उठे वो समझ गए कि सूरे सेन को फासी के लिए ले जा रही है उत्तर में जेल के सारे कैड़ियों ने बंदे मातरम कहा सूरे सेन ने फिर बंदे मातरम कहा फिर वही उत्तर जेलर इससे चड़ गया उसने सूरे सेन के सिर पर डंडा मारा सुर्य सेन का प्राणान थो गया। जेल अधिकारियों ने अपनी घलती छिपाने के लिए उनके मृत शरीर को फांसी पर लड़का कर कानूनी कारवाई पूरी करते। स्वतंतृता अंदूलन के दौरान अपना पलिदान देने वाले अमर शहीदों के अलावा उन लोगों का जीवन भी उतना ही कश्च दाई था जो देश की तमाम जेलों में तरह तरह की यातनाई भुगत रहे थे या उन्होंने प्रांट दे दिये किन्तु उन यातनाओं के सा स्वतंत्रता सेनान्यों को उस समय अंदुमान की सेलूलर जेल में बंदी बना कर अःधा गया था काले पानी की सजा खछीनोना संबुद्ध र Tiani बिनायक्तामोदर सावरकर में स्वतंत्रता सेनानयों के साथ हुए वैवार का बड़ा ही रुमांचक और थिर्दय विदारक विवरण प्रस्तु दिया हुआ है कि सेल्यूलर जेल का जेलर मिस्टर बारी इन लोगों को राज नहीं ते खैदी नहीं मानता था अगर कोई इन लोगों को राज खैदी कहता तो वह आप ऐसे बाहर हो जाता वो चीखत बुछता आओ खाउन राज खैदी हाँ वो तुम्हारे माफिक मामूली खैदी हाँ देखते नहीं इन पर बदमाश खैदियों का टी लिखा है गैदीों को कोलू पेरना पड़ता था उन्हें सिर्व थोड़ी देर के लिए रोटी खाने के लिए खुला जाता पानी देने वाला इतना कम पानी देता था कि पीने के लिए भी पूरा नहीं बढ़ता था अगर किसी जमादार से शिकायत करते कि पानी कम मिलता है ॥॥ वह बता पी तो प्याओक भुखक अधो थे ने तक टोरी का हुख नो किसे कॉधानी ना नहाने का तो सवाल ही नहीन था खाने का भी यही़ाल था खाना देकर कोछरी बंद करती जाती लिए जाते हैं चैटी ने खाया ओ तो सदा मिलेगी सुवाला ऐसे में कई लोग मुँ में कौर रखते और कोलू चलाते सौ में एकाधी ऐसे होते जो दिन भर में 30 पॉंट तेल निकाल पाते थे जो लोग तेल महीं निकाल पाते उन पर जमादार, नमबरदार तंडे बरसाते लाद, घूसा और जूते मादे उस समय किसी की बीमारी वगएरा की भी परवा नहीं की जाती सेलिलर जेल में राशनेते कैदियों पर होने वाले जुल्मों की चरम सिमा ये थी कि सवेरे, दोबहर और शाम के सिवा कोई शोचाला भी नहीं जा सकता था अगर चला गया तो हत कड़ी बनपाकर आठ घंटे खड़े रहने की सजा दी जाती स्वतंत्रता सेनानियों के साथ जेल की लंबी-लंबी सजाएं भोगने वाले पंडित जवाहलाल नहरू के अनुभव भी बड़े रोमांचक और देशत भरे रहे हैं उन्होंने लिखा है देहरादून जेल की चोटी सी कोठी में मुझे ऐसे लगने लगा जैसे में उसी का एक हिस्सा हूँ वहां कितने ही तताईये और बर्रों के छत्ते थे और कितनी ही छिपकलियों ने शेहतीर के पीछे अपना घर बना लिया था खटमलों और मच्छों मक्खियों से मेरी लड़ाई बराबर रहती थी जब कभी बिजली जोरों से कड़का करती तो बिच्छों के जुन्ड अधिक हो जाते तीन चार साप भी वहां रहते थे पर मैं उनसे नहीं डरा हाँ कंखजूरों से मुझे बहुत नफरत और दर लगता काकोरी कान के कैदी जब जेलों में ले जाए गए तो उनके साथ भी साधारन कैदियों जैसा वैवार हुआ इस पर उन कैदियों ने अपने मांग मनवाने के लिए अन्शन शुरू कर दिया लाहुर जेल में भगत सिंग और बटुकेश्वर दत ने राजनेतिक कैदियों के विशेश वहवार की मांग की और अन्शन शुरू किया लेकिन ब्रिटिश सरकार ने एक न सुनी उल्टे अन्शन करने वालों के साथ जबरदस्ती शुरू हुई एक अन्शनकारी के लिए साथ आच आदमी बुलाय जाती एक आदमी उसके सिर पर दूसरा उसकी छाती पर बैठ जाता और बाकी उसके हाथ पैर पकड़ लेते फिर रबर की लंबी नालियों के जरिये उनकी नाक के रास्ते पेट तक दूद पहुचाया जाता इस अत्याचार के कारण 13 जुलाई 1927 को लाहौर जेल के कैदियों ने अन्शन शुरू कर दिया इनमें यतिंदुरदास बित्यू दत की हालत पहले से ही खराब थी अन्शन के कार और भी ज्यादा खराब होने लगी लोगों को यतिंदुरदास के बारे में चिंदा होने लगी और सभी और चर्चा फैल गई जवाहरलाल नहरू ने जेल में जाकर अन्शन करने वालों से मुलाकात की उन्हों ने देखा कि ये अन्शन अपने लिए नहीं बलके तमाम दू करवट लेन की ताकत नहीं है वो भूद धीरे धीरे बूलते हैं मालूम होता है वो अपने प्राणों की बाजी लगा कर लड़ाई में शामिल है धीरे धीरे यतीन दृदास मृत्यों की ओर बढ़ने लगी डॉक्ट्रों ने कह दिया कि उन्हें जीने की कोई आशा नहीं है सारा शरील सुन पढ़ता जा रहा था आखिर तेह सितंबर 1929 की दुपहर यतीन दृदास ने सामराज जवाद के विरुद्ध त्रे सर्च दिन तक लड़ते हुए अपना बलिदान दे दिया लेकिन ऐसे कई शहीद हुए हैं जिन्होंने अपने खून से स्वतंत्रता की बलिदेवी को सीचा था फतेगर सेंट्रल जेल में मनींद्रनाथ बेनर जी ने भी सामराज जवाद के अत्याचारों के विरुद्ध कई लोगों के साथ अंशन किया था मनींद्रनाथ की हालत बिगरती चली गए परन्तु ब्रिटिश शासन तस से मस नहीं हुआ किन्तु स्वतंतता सेनानियों की शहादत उसे कमजोर तो बना रही थी आखरेट 20 जून 1935 को मनींद्रनाथ मुगर्ची 66 दिन की भूखरदाल के बाद अत्यन करुण अवस्था में शहीत हो गए एहमद नगर जेल में मौलाना अबुलकलाम आजाद, जवाहलाल नहरू, सरदार पठेल, आसफली, गोविंद वल्लब बंद, पट्टाभी, सीता रमयया, आचारे क्रिपलानी आद, कई बड़े नेता बंदी बना कर रखे गए थी बंबई से आये जेलों की इंस्पेक्चर जनर्र ने उन्हें बताया कि वो न तो अपने रिष्टिदारों को चिठ्थियां लिख सकते ही, नहीं उनकी चिठ्थियां मिलेंगी, अख़बार भी नहीं मिलेंगी ये हुक्म बहुत सक्थ है जिसका पालन करना ही होगा इस तरह ये सब बाहर की दुनिया से बिल्कुल कट चुके थी परन्तु चन्म भूमी को अंग्रेजों के कबजे से मुक्त कराने के लिए अडिक संकल्प, शक्ति और साहस का उदय हो चुका था अुका हुक्म